अगर आपको किसी के भी नाम को इंग्लिश में लिखने या पढ़ने में दिक्कत आती है तो आज की क्लास को ध्यान से देखना, क्योंकि आज मैं आपको हिंदी के नामों को इंग्लिश में पढ़ना और लिखना बताऊंगी। वीडियो को आखिर तक जरूर देखना, जिससे कि एक भी चीज आपसे छूटे नहीं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके जरूर जाना। हमसे जुड़ने के लिए नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन को दबा लेना और साथ ही घंटी को भी दबा लेना, जिससे कि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाए। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं।
पहला है अमित। अ, म म पे छोटी की मात्रा, फिर त। अ को इंग्लिश में क्या लिखते हैं? ऊपर देखिए क्या लिखा है, ए लिखा है, तो यहाँ पर हम ए लिख देंगे। फिर है म, म को इंग्लिश में एम लिखते हैं, तो यहाँ हम एम लिखेंगे। म पे छोटी की मात्रा है और छोटी की मात्रा के लिए ऊपर देखिए क्या लिखा है, आई लिखा है, इसलिए हम एम के आगे आई लगाएंगे। फिर है तो, तो को टी लिखते हैं इंग्लिश में, तो यहाँ हम टी लिख देंगे। और तो आखिर में है, इसलिए हम टी के आगे ए नहीं लगाएंगे, तो ये बन जाएगा A M I T Amit. अगला नाम है अलका। अ, ल, क, क पे आ की मात्रा। अ को इंग्लिश में ए लिखते हैं, तो यहाँ हम ए लिखेंगे। फिर है ल, ल को इंग्लिश में एल लिखते हैं, तो यहाँ हम एल लिख देंगे। फिर क है, क को के लिखते हैं, तो यहाँ हम के लिखेंगे। क पे आ की मात्रा है, तो ऊपर देखिए आ की मात्रा के लिए क्या लिखा है, ए भी लिखा है और डबल ए भी लिखा है। अब आप सोच रहे होंगे कि ए कहाँ पर आएगा और डबल ए कहाँ पर आएगा, तो देखिए यहाँ पर क पे, क के आगे आ की मात्रा है, तो अगर किसी अक्षर के आगे आ की मात्रा आती है तो वहाँ पर तो हम एक ए लगाते हैं। और अगर कोई शब्द आ से शुरू हो रहा हो, जैसे आंचल हो गया, इस तरीके से कोई नाम है, तो वहाँ पर हम डबल ए लगाते हैं। तो ये चीज़ मैं आपको आगे बताऊंगी, फिलहाल आप इतना समझिए कि यहाँ पर क के आगे ए है, यानी किसी अक्षर के आगे आ की मात्रा है, तो यहाँ पर हम एक ए लगाएंगे, यानी हम के के आगे एक ए लगाएंगे, तो ये बन जाएगा A L K A Alka. Clear हुआ? फिर है अनुराधा। अ, नौ नौ पे छोटी ऊ की मात्रा, र र पे आ की मात्रा, ध ध पे आ की मात्रा। तो अ को इंग्लिश में ए लिखते हैं, तो यहाँ हम ए लिखेंगे। न को एन लिखते हैं, तो यहाँ हम एन लिख देंगे। अब न पे छोटे ऊ की मात्रा है, तो छोटे ऊ की मात्रा के लिए ऊपर देखिए क्या लिखा है, यू लिखा है, तो यहाँ पर हम एन के आगे यू लगा देंगे। फिर है र, र को इंग्लिश में आर लिखते हैं तो यहाँ हम आर लिख देंगे। र पे आ की मात्रा है तो यहाँ पर आर के आगे क्या लगाएंगे? एक ए लगाएंगे। फिर है ध, ध को इंग्लिश में डी एच लिखते हैं तो यहाँ हम डी एच लिख देंगे। ध पे भी आ की मात्रा है इसलिए यहाँ पर भी डी एच के आगे एक ए लगाएंगे तो ये बन जाएगा A N U R A D H A Anuradha. फिर है अनुषा, अ नौ नौ पे छोटी उ की मात्रा, श श पे आ की मात्रा। अ को इंग्लिश में ए लिखते हैं तो यहाँ ए आ जाएगा। फिर नौ है, नौ को एन लिखते हैं तो यहाँ हम एन लिखेंगे। नौ पे भी छोटी उ की मात्रा है तो यहाँ पर छोटी उ की मात्रा के लिए एन के आगे क्या लगाएंगे? यू लगाएंगे। फिर है श, श को इंग्लिश में एस एच लिखते हैं तो यहाँ हम एस एच लिख देंगे। श पे आ की मात्रा है तो आ की मात्रा के लिए एस एच के आगे ए लगा देंगे तो ये बन जाएगा A N U S H A Anusha. Next है आरव, आ र व। अब देखिए ये नाम किससे शुरू हो रहा है? आ से शुरू हो रहा है तो यहाँ पर हम आ के लिए डबल ए का इस्तेमाल करेंगे तो हम डबल ए लिख देंगे। फिर र है, र को इंग्लिश में आर लिखते हैं तो यहाँ हम आर लिखेंगे। जब र बोल रहे हैं तो उसमें अ की ध्वनि आ रही है, र आ रही है ना, इसलिए हम आर के आगे ए लगा देंगे। फिर है व, व को इंग्लिश में वी भी लिखते हैं और डब्लू भी लिखते हैं, लेकिन यहाँ पर हम वी का इस्तेमाल करते हैं इसलिए हम वी लिखेंगे। और व आखिर में आ रहा है इसलिए हम वी के आगे ए नहीं लगाएंगे। तो जब भी कोई अक्षर आखिर में आता है उसके आगे ए नहीं लगाया जाता, तो ये बन जाएगा A A R A V Aarav. फिर है आयुषी, आ य य पे छोटी उ की मात्रा, श श पे बड़ी ई की मात्रा। आ है, फिर से ये नाम किससे शुरू हो रहा है? आ से, तो यहाँ पर डबल ए आएगा। फिर य है, य को इंग्लिश में वाई लिखते हैं तो यहाँ हम वाई लिखेंगे। य पे छोटे उ की मात्रा है और छोटे उ की मात्रा के लिए ऊपर देखिए क्या लिखा है, यू लिखा है, इसलिए हम वाई के आगे यू लगाएंगे। फिर है श, श को इंग्लिश में एस एच लिखते हैं तो यहाँ हम एस एच लिख देंगे। श पे बड़ी की मात्रा है और बड़ी की मात्रा के लिए ऊपर देखिए क्या लिखा है, डबल ई लिखा है, लिखा है ना, लेकिन यहाँ पर हम डबल ई का इस्तेमाल नहीं करेंगे, यहाँ पर हम आई का इस्तेमाल करेंगे। उसका रीज़न ये है कि जब भी बड़ी ई की मात्रा आखिर में आती है तो वहाँ पर हम आई का इस्तेमाल करते हैं और श पे जो बड़ी की मात्रा है वो आखिर में आ रही है, आ रही है ना, इसलिए हम एस एच के आगे आई लगाएंगे तो ये बन जाएगा double A Y U S H I Ayushi. फिर है आशा, आ, श श पे आ की मात्रा, तो फिर से आ से शुरू हो रहा है तो डबल ए आएगा। श को इंग्लिश में एस एच लिखते हैं तो यहाँ हम एस एच लिख देंगे। श पे भी आ की मात्रा है इसलिए हम एस एच के आगे ए लगाएंगे तो ये बन जाएगा double A S H A Asha. Next है अभिनव। अ, भ भ पे छोटी की मात्रा, न, फिर व। अ को इंग्लिश में ए लिखते हैं तो यहाँ हम ए लिखेंगे। भ को बी एच लिखते हैं तो यहाँ हम बी एच लिख देंगे। भ पे छोटी की मात्रा है और छोटी की मात्रा के लिए ऊपर देखिए क्या लिखा है, आई लिखा है, इसलिए हम बी एच के आगे आई लगा देंगे। फिर है न, न को इंग्लिश में एन लिखते हैं तो यहाँ हम एन लिख देंगे। जब न बोल रहे हैं तो उसमें अ की ध्वनि आ रही है, न आ रही है ना, इसलिए हम एन के आगे ए लगाएंगे। फिर है व, व को इंग्लिश में वी भी लिखते हैं और डब्लू भी लिखते हैं, लेकिन यहाँ पर हम वी का इस्तेमाल करते हैं इसलिए हम वी लिखेंगे और वो आखिर आखिर में है इसलिए वी के आगे ए नहीं लगाएंगे। तो ये बन जाएगा A B H I N A V Abhinav. फिर है अभिराज। अ, भ भ पे छोटी की मात्रा, र र पे आ की मात्रा और ज। अ को इंग्लिश में ए लिखते हैं तो यहाँ ए आ जाएगा। भ को बी एच लिखते हैं तो यहाँ बी एच लिख देंगे। फिर भ पे छोटी की मात्रा है तो छोटी की मात्रा के लिए हम बी एच के आगे क्या लगाएंगे, आई लगाएंगे। फिर है र, र को आर लिखते हैं तो यहाँ हम आर लिख देंगे। र पे आ की मात्रा है तो आ की मात्रा के लिए आर के आगे क्या लगाएंगे, ए लगाएंगे। फिर है ज, ज को इंग्लिश में जे लिखते हैं तो यहाँ हम जे लिख देंगे और ज आखिर में है इसलिए जे के आगे ए नहीं आएगा तो ये बन जाएगा A B H I R A J Abhiraj. फिर है बीना। ब ब पे बड़ी की मात्रा, न न पे आ की मात्रा। ब को इंग्लिश में बी लिखते हैं तो यहाँ हम बी लिख देंगे। ब पे बड़ी की मात्रा है और बड़ी की मात्रा के लिए ऊपर देखिए क्या लिखा है, डबल ई लिखा है, इसलिए हम बी के आगे डबल ई लिख देंगे। फिर है न, न को इंग्लिश में एन लिखते हैं तो यहाँ हम एन लिख देंगे। न पे आ की मात्रा है इसलिए एन के आगे क्या आ जाएगा, ए आ जाएगा, तो ये बन जाएगा B double E N A Beena. Next है बसंती। ब स स पे अंक की बिंदी, त त पे बड़ी की मात्रा। ब को इंग्लिश में बी लिखते हैं तो यहाँ हम बी लिख देंगे। जब ब बोल रहे हैं तो उसमें अ की ध्वनि आ रही है, ब आ रही है ना, इसलिए हम बी के आगे ए लगाएंगे। फिर है स, स को इंग्लिश में एस लिखते हैं तो यहाँ हम एस लिख देंगे। स पे अंक की बिंदी है और अंक की बिंदी के लिए ऊपर देखिए क्या लिखा है, ए एन भी लिखा है और ए एम भी लिखा है। लेकिन जब हम बसंती बोल रहे हैं तो ब सन ए एन की ध्वनि आ रही है, इसलिए हम एस के आगे ए एन लिखेंगे। फिर है त, त को इंग्लिश में टी लिखते हैं तो यहाँ हम टी लिख देंगे। और त पे बड़ी की मात्रा है, लेकिन बड़ी की मात्रा आखिर में आ रही है, इसलिए हम टी के आगे आई लगाएंगे तो ये बन जाएगा B A S A N T I Basanti. Bharti, भ, भ पे आ की मात्रा, फिर र त, त पे बड़ी की मात्रा। भ को इंग्लिश में बी एच लिखते हैं तो यहाँ हम बी एच लिख देंगे। भ पे आ की मात्रा है इसलिए बी एच के आगे ए लगा देंगे। फिर है र, र को आर लिखते हैं तो यहाँ हम आर लिख देंगे। जब र बोल रहे हैं तो उसमें अ की ध्वनि नहीं आ रही है, हम भारती बोलते हैं, भराती तो नहीं बोलते ना, तो इसलिए हम आर के आगे ए नहीं लगाएंगे। फिर है त, त को इंग्लिश में टी लिखते हैं तो यहाँ हम टी लिख देंगे। त पे बड़ी की मात्रा है और बड़ी की मात्रा आखिर में है, इसलिए टी के आगे आई आ जाएगा, तो ये बन जाएगा B H A R T I Bharti. Next है गौरव। ग, ग पे औ की मात्रा, फिर र, फिर व। ग को इंग्लिश में जी लिखते हैं तो यहाँ हम जी लिख देंगे। ग पे औ की मात्रा है और औ की मात्रा के लिए ऊपर देखिए क्या लिखा है, ए यू लिखा है, इसलिए हम जी के आगे ए यू लिख देंगे। फिर है र, र को इंग्लिश में आर लिखते हैं तो यहाँ हम आर लिख देंगे। जब र बोल रहे हैं तो उसमें अ की ध्वनि आ रही है, र, इसलिए हम आर के आगे ए लगा देंगे। फिर है व, व को इंग्लिश में वी भी लिखते हैं और डब्लू भी लिखते हैं, लेकिन यहाँ पर वी का इस्तेमाल करते हैं इसलिए हम वी लिखेंगे। और वो आखिर में आ रहा है इसलिए वी के आगे ए नहीं आएगा, तो ये बन जाएगा G A U R A V Gaurav. फिर है भूमि। भ, भ पे बड़े ऊ की मात्रा, म, म पे बड़ी ई की मात्रा। भ को इंग्लिश में बी एच लिखते हैं तो यहाँ हम बी एच लिख देंगे। भ पे बड़े ऊ की मात्रा है और बड़े ऊ की मात्रा के लिए ऊपर देखिए क्या लिखा है, डबल ओ लिखा है, लेकिन यहाँ पर हम डबल ओ का इस्तेमाल नहीं करेंगे, यहाँ पर हम यू लिखेंगे। उसका रीज़न ये है कि जब हम भूमि बोल रहे हैं तो उसमें भ में हम थोड़ा कम जोर दे के बोल रहे हैं, तो जब भी बड़े ऊ की मात्रा को कम जोर दे के कहीं पर बोला जाएगा तो वहाँ पर यू का इस्तेमाल होगा। क्लियर हुआ? फिर म है, म को इंग्लिश में एम लिखते हैं तो यहाँ एम लिख देंगे। म पे बड़ी की मात्रा है, लेकिन बड़ी की मात्रा आखिर में आ रही है, इसलिए एम के आगे क्या आएगा? आई आएगा, तो ये बन जाएगा B H U M I, Bhumi.
तो यहाँ पर पूरी होती है हमारी आज की क्लास। आई होप कि आपको इतना समझ में आया होगा। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके ज़रूर जाना। इसी तरीके की वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और हाँ, जो लोग भी शुरुआत से अंग्रेज़ी सीखना चाहते हैं उन तक ये वीडियो ज़रूर से पहुँचा देना।